मुझ arriv, आपका स्वागत है गुरुमा कृष्ण मूर्ती जी है चैनल साथना शक्ति में आज जादतर लोग अपना वेपार ही करने की कोशिश करते हैं इस कोशिश में कुछ लोग सफल हो जाते हैं लेकिन कुछ लोग रह जाते हैं इन में वेपार भी अलग-अलग तरीके के होते हैं कुछ लोग जुवा, सिट्टा, लोट्री आदी में भी पैसा लगाते हैं और इससे पैसा कमाते भी हैं इनको वे लोग वेपार ही समझ लेते हैं क्योंकि इस से उन्हें कमाई होती है कई बार इन चीजों में पैसा लगाने से उन्हें नुकसान होता है और वे उस नुकसान को सैने की स्थीती में नहीं होते हैं इनके अलावा और भी बहुत से ऐसे काम है जिनमें पैसों का नुकसान होने के संभावना रहती है। लेकिन मनुश्या के वश्च में कुछ भी नई होने के कारण वे अपने आपको अवसहाय मैसूस करता है। अगर आप भी इसी तरह की परिशानी में हैं या आने की कोई संभावना है तो चिंता ना करें। आपकी परिशानी को दूर करने का एक उपाय आपको बताया जा रहा है, जिससे अपना कर आप हर तरह की समस्या से बच सकते हैं, और आपका शौक या वेपार जो भी हो उसे बरकरार रख सकते हैं, इसके इलावा ज़ादा पैसे कमा कर अपनी शौरत भी बरकरार रख सकते हैं तो चलिए दोस्तों जानते आपको इसके लिए क्या करना है इसके लिए आपको कुछ समगरी की जरूरत पड़ेगी जिनमें एक कागज का तुकड़ा, एक पैन और एक दीपक इसको किसी भी शुकरवार के दिन, किसी भी समय उप्योग कर सकते हैं इसे इस्तमाल करते समय सफेद रंग की दोती धारन कर ले और सफेद रंग का ही एक सूती आसन बना ले इसे 11 दिनों तक करना चाहिए अपना ध्यान उतर दिशा की तरफ करके सबसे पहले कागज पर मंतर लिखें और उस कागज को अपने दाएं हाथ में पकड़ कर मुठी बंद कर ले और फिर दिपक को जला ले फिर इस मंतर का 11 बार जाब करें इस वीदी को अपने 11 दिन तक करना है और हर बार कागज नया होना चाहिए हर रोज कागच को अपने तक्ये के नीचे रखना है जब 11 दिन पूरे हो जाएं तो लिखे हुए बागच के तुकणों को उठा कर कहीं भी चलते हुए पानी में बहा दें इस उपाई के इस्तमाल होने वाला मंतर कुछ इस परकार है इस उपाई को करने के बाद अगर आप जुआ सटा लौटरी के लिए जाएं तो आपको वह नुकसान नहीं होगा बलकि आप पहले से ज़्यादा पैसे कमाएंगे और आपको निश्चित पायदा होगा नुकसान के संभावनाएं खतम हो जाएंगी अगर आपको इस उपाई में करने में कोई भी समस्या आए या कोई भी परिशान नहीं आए तो आप बिना देर किये हमारी गुरुमा कृष्ण मूर्थी जी को कॉल या वेटसब पर मैसेस करे जैमाताती दोस्तो